विश्व विख्यात शक्तिपीट श्री नैना देवी जी में भारी भीड में श्रधालू और परेटकों की सोने की चेन साफ करने वाला पंजाब का महीला स्नेचर गिरोह को सुरक्षा कर्मियों ने धर्दबो जा हैं और उनसे श्रधालू महीला की सोने की चेन भी बरामत की है विश्व विख्यात शक्ति पीर श्री नैना देवी में सुरक्षा कर्मियों ने तीन चेन सनेचर को गिरफतार किया है जानकारी के अनुसार जब जारखन से आईश्रत धालू अपने परिवार के साथ मा के दर्शनों के लिए मुखेद्वार के पास सब भीड में खड़े थे उसी समय पंजाब की इस नेचर गिरोह की तीन महिला सदस से उनके पीछे आकर भीड में खड़ी हो गई जैसे ही भीड आगे बढ़ने लगी उन्होंने बड़ी ही होश्यारी लिफाफे से ढखकर महिला की सोने की चेन गले से उड़ाली लेकिन जैसे ही चेन निकाली गई महिला को इसका पता चल गया महिला ने अपने परिवार वालों को इसके बारे में बताया और उन्होंने शोर मचाया तो सुरक्षा कर्मी वहाँ पर आ गए सुरक्षा कर्मी उन्हें घेरा डाल कर लाइनों में महिला सनेचर गिरोह की तीन सदस्यों को पकड़ लिया जब उनकी तलाशे ले गए तो सोने की चेन उनके पास से बरामद हो गए। तो हम लोग उनकी पहचान ले विफ लेखे हैं कोई लेती तो अगए आजीशाब गशे हैप लेती खाई लेया है उनकी पिस पास अग्यवित कर देख हैं कि अजीशाब कर देख्य। महला गिरहू की सदस्यों को पुलिस के हवाले कर दिया गया है इस मौके पर मंदिर न्यास के अधिक्षक तुलसी राम ने कहा कि श्रद्धालू महिला की सोने की चेन बरामत हो गई है उन्हें कहा कि तीनों चेन स्नेचर्स को पुलिस के हवाले कर दिया गया है सिटी चैनल के लिए नैना देवी से मुकेश गौतम की रिपोर्ट